आइए स्टूडेंट, अब हम समझते हैं ARITHMETIC PROGRESSION। इसके बारे में समझते हैं कि ये क्या चीज़ होती है। बेटे ARITHMETIC PROGRESSION के बारे में समझने से पहले हमें दो तीन चीज़ें समझनी होगी। सबसे पहले मैं बताता हूँ कि ARITHMETIC PROGRESSION होता क्या है, उसे समझ लो। उसमें जो दो तीन चीज़ें हैं वो इम्पॉर्टेंट क्या है कि यहाँ पर ये एक सीक्वेंस ऑफ नंबर है। सीक्वेंस ऑफ नंबर मतलब कि कुछ नंबर की सीरीज गिवन होगी, जैसे 2, 4, 6, 8, 10, इस तरीके से सीक्वेंस बना रखा है नंबर के ऑर्डर में। लेकिन इसकी एक खासियत है। खासियत क्या होगी कि जो दूसरा नंबर आएगा पहले नंबर के बाद, उसका जो डिफरेंस होगा, यानी कि जो लगातार जो दो नंबर आएंगे, two consecutive number is constant value. मतलब ध्यान से देखो कि दो के बाद क्या आया, चार, चार के बाद क्या आया, छः, छः के बाद क्या आया, आठ। अब इसकी खासियत समझने की कोशिश करो कि जब अगला नंबर आएगा जो कॉन्जिक्यूटिव हैं, लगातार चल रहे हैं, लेकिन उनके बीच के जो डिफरेंस है वो कैसा होगा, वो डिफरेंस सेम रहेगा। मतलब ध्यान से देखो, अब मैं दो में क्या ऐड करूं कि चार आ जाए, मैंने कहा सर दो ऐड करो, ठीक है। अब मैं चार में क्या ऐड करूं कि छः आ जाए, सर दो ऐड करो। अब मैं छः में क्या ऐड करूं कि आठ आ जाए, सर दो ऐड करो। अब मैं आठ में क्या ऐड करूं कि दस आ जाए, सर दो ऐड करो। तो तुम अगर ध्यान से समझ रहे होगे तो यहाँ पर देखो, ये जो टू नंबर है, ये जो टू नंबर है, इसको बार-बार ऐड करने से, सही है जी, अगला नंबर आ रहा है। तो हम ये कहेंगे कि इनके बीच का जो डिफरेंस आ रहा है वो सेम है, सेम डिफरेंस में चल रही है। तो सेम डिफरेंस में आने वाले टर्म्स में यहाँ पर एक सीरीज बनती है। दोबारा समझो, जैसे एक और चीज़ बताते हैं, जैसे यहाँ लिखा पाँच, फिर लिखा आठ, फिर लिखा ग्यारह, ठीक है, फिर लिखा चौदह। अब ये देखो ध्यान से, तो अगर मैं ध्यान से देखूं तो पाँच में क्या जोड़ना पड़ रहा है, तीन, तो क्या आ जाता है, आठ। आठ में फिर क्या जोड़ना पड़ रहा है, तीन, तो फिर क्या आ रहा है, ग्यारह। तो अगर ध्यान से देखो ग्यारह में क्या जोड़ना पड़ रहा है, तीन, तो फिर क्या आ रहा है, चौदह। क्लैरिटी आ रही है कि नहीं? तो ये जो तीन नंबर है ये क्या है, एक कांस्टेंट वैल्यू है। क्या है कि वो जो कांस्टेंट वैल्यू है वो सेम होनी चाहिए। इस तरीके की अगर कोई सीरीज बनती है उसे बोलते हैं ARITHMETIC PROGRESSION या ARITHMETIC SEQUENCE।
ये चीज़ तुम्हें समझनी है। क्लियर है यहाँ तक? आगे चलते हैं। अब बच्चे यहाँ पर दो तीन टर्म्स के बारे में बात कर लेते हैं। सही है जी, समझते हैं कि होता क्या है। सबसे पहले एक नंबर आता है जिसे हम क्या कहते हैं, फर्स्ट टर्म। अब बड़े ध्यान से समझते हैं सर ये होता क्या है। देखो जैसे कि मैंने कोई सीरीज ली three six nine twelve fifteen so on, ऐसे चलता जा रहा है। क्लियर है? तो इस सीरीज के अंदर जो मेरे पास, जो मेरे पास पहला नंबर है, ये जो पहला नंबर है, इसको मेरे बच्चे मैं क्या बोलता हूँ, फर्स्ट टर्म। क्या बोलता हूँ बच्चे, फर्स्ट टर्म। यानी कि इन सब को, इन सबको एक नाम दिया गया है। ये सब क्या कहलाते हैं, टर्म्स। तो पहले वाला है तो फर्स्ट टर्म हो गया, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया, फोर्थ हो गया, फिफ्थ हो गया। इन सबको टर्म्स बोला जाता है। क्लियर है यहाँ तक? तो हमें सर ये समझ में आया कि ये जो चीज़ है ये क्या है, हमारी फर्स्ट टर्म है, सीरीज का पहला क्वेश्चन। अब बड़े ध्यान से समझो, इनके बीच में डिफरेंस होता है। वो जो डिफरेंस होता है उसे कॉमन डिफरेंस कहते हैं। ध्यान से देखो कि थ्री में प्लस करा थ्री तो ही तो सिक्स आया, ठीक है। अब इसमें एक बार थ्री और ऐड करा तो नाइन आ गया, एक बार थ्री और ऐड करा तो ट्वेल्व आ गया, एक बार थ्री और ऐड करा तो फिफ्टीन आ गया। क्लियर है, यहाँ तक समझ में आ रहा है? तो बच्चे ये वाला जो टर्म्स है जो बार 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 एक फिक्स टर्म्स जो बार बार कांस्टेंट टर्म्स ऐड कर रहे हैं उसे हम क्या बोलते हैं, कॉमन डिफरेंस। तो ये हो गया आपका कॉमन डिफरेंस। तो यहाँ पर मैं ये कहूँगा कि ये जो नंबर है इस नंबर को हम क्या बोलेंगे, कॉमन डिफरेंस। क्लियर है यहाँ तक? इसको हम क्या करते हैं, इस तरीके से समझते हैं। अब दूसरी चीज़ समझते हैं कि ये चीज़ आगे कैसे चलती है। बेटे यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली बात क्या है वो समझो कि ये सीरीज़ कहाँ तक जा रही है, जहाँ लास्ट तक जा रही है उसे हम क्या बोलते हैं, ए एन है, यानी कि एन एथ टर्म। तो लास्ट टर्म क्या होगी हमारी, ए एन। तो हमारे पास तीन चीज़ें समझ में आई कि फर्स्ट वाले को हम क्या बोलेंगे, फर्स्ट टर्म। इसको आप डिनोट कैसे करोगे, इसे लिखेंगे ए वन कि जी फर्स्ट टर्म है। कॉमन डिफरेंस है उसको कैसे बताओगे, वो क्या कहलाएगा, डी। ठीक है जी, ये हो गया आपका फर्स्ट टर्म, ये हो गया आपका कॉमन डिफरेंस। एन टर्म यानी कि कहाँ तक जा रही है, एन टर्म लास्ट तक जा रही है, तो ये मेरे पास क्या हो गया, एन टर्म। तो मुझे एन टर्म भी पता चला, कॉमन डिफरेंस भी पता चला और फर्स्ट टर्म भी पता चल गया। क्लियर है, यहाँ तक समझ में आ रहा है। अब आगे वाली चीज़ समझते हैं कि समझो कैसे निकालते हैं और चीज़ें।
बेटे एन टर्म को फाइंड करने का एक फॉर्मूला होता है, उसका हम इस्तेमाल करेंगे, उसको पहले मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। ध्यान से देखो, जैसे कि यहाँ पर two four six eight ten twelve और फोर्टीन ये टर्म्स दे रखे हैं आपको। क्लियर बच्चे? मुझे सच सच बताओ, क्या इसके अंदर जो मेरा फ़र्स्ट टर्म है वो टू है कि नहीं है? बिल्कुल है सर, ये मेरा फ़र्स्ट टर्म हो गया। उसके बाद मुझे बताओ, क्या ये एक ही डिफरेंस से निकल रहे हैं? मतलब हर एक के अंदर अगर मैं टू ऐड कर रहा हूँ, देखो ध्यान से टू ऐड कर रहा हूँ तो मेरे पास अगला टर्म्स आ रहा है, हाँ या ना? मैं हर जगह टू ऐड करता जा रहा हूँ तो एक अगला टर्म आ रहा है। जी सर, तो मैं कह सकता हूँ जी मेरे पास कॉमन डिफरेंस कितना आ गया, वो आ रहा है सर दो। यहाँ तक क्लैरिटी आनी चाहिए, ये समझ में आ गया। अब कोई आदमी आपसे पूछे सर ये तो वन हो गया, यानी कि वन एट टर्म हो गया ना, टर्म्स बताए थे ना मैंने पीछे, इनके नाम को टर्म्स बोलते हैं। तो ये हो गया first term, second term, third term, fourth term, fifth term, six term, seven term. अब आपसे कोई पूछे बताओ एट्थ टर्म कौन सी है, तो आप कहेंगे सर इजी तो है, सब में दो दो ऐड कर रहे हैं, आप एक काम करो फोर्टीन में एक बार दो और ऐड कर दो, सिक्सटीन आ गया, बिल्कुल आ गया। तो ये हिसाब की क्या आ गई सर, नेक्स्ट टर्म आ गई, यानी कि ये इसके बाद वाली टर्म्स आ गई। तो ये कितना हो गया, first term, second term, third term, fourth term, fifth term, six term, seven term, तो ये कौन सी आ गई सर, ये एट्थ टर्म आ गई। तो मैं एट्थ टर्म को ऐसे लिखूँगा, ए एट कितना आ गया, सिक्सटीन आ गया। क्लैरिटी है बेटा, आ रही है समझ में? ठीक है। अगर मैं कहूँ कि नहीं, इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करके ना आप ये मुझे बताओ कि ये जो टर्म है, यानी आठवीं टर्म्स कौन सी होगी, अभी तो तुमने ऐसे बताया, तो तुमने कुछ नहीं करना, सिंपल एक चीज़ ध्यान रखनी है कि भाई ये जो एन है, यानी कि एनथ टर्म जो मांगी गई है, वो मुझसे कौन सी टर्म मांगी गई है, एट्थ वाली। तो अपने इस फॉर्मूले में आपने वैल्यू पुट कर लेनी है, वैल्यू पुट कर लेनी है। सर वैल्यू कैसे पुट करनी है मैं बताता हूँ बेटे। फर्स्ट टर्म को या तो ए वन लिखो या ए लिखो, ए की बात है, क्लियर है। अब मुझे बताओ इसके अंदर मुझे मांगा क्या गया है, मुझे कहा गया है जी एट्थ टर्म निकाल के दिखाओ। मैंने कहा जी ठीक है निकाल देते हैं, ध्यान से समझते हैं। तो क्या हुआ, यहाँ पर ए एट हो गया मेरे बच्चे, क्लियर है। और पोजीशंस के हिसाब से देख लेते हैं क्या है। ए मेरा कितना है, यहाँ बताओ ए कितना है, तो ए सर यहाँ पे तो फर्स्ट टर्म है, ये कितना है टू प्लस एन कितना है, एन एन एट है, क्योंकि आठवीं टर्म्स निकलवा रहे ना, एट माइनस वन, डी क्या है डिफरेंस, डिफरेंस कितना निकला था हमारा दो, सब में दो ही दो तो ऐड कर रहे थे, ये लो जी दो, क्लियर है। तो आपके पास ये टर्म्स आ गई two plus seven into two, eight में से वन गई सेवन और ब्रैकेट को खोला तो टू, सही है जी। तो टू प्लस फोर्टीन तो ध्यान से क्या आया? सिक्सटीन आया कि नहीं आया? देखो सेम टर्म आ गई ना, ये एट एट यहाँ से वैसे निकाली हुई है। तो ये ARITHMETIC PROGRESSION की कुछ सही है ना इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिन्हें हम सॉल्व करते हुए इस्तेमाल करेंगे। तो इस पे अभी आप एक ध्यान रखें।